Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. विद्वानों, अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको Pdf format में अवेलेबल रहेगा। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की अन्य सीरीज कंप्लीट अवेलेबल हैं। इस कंटेंट का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, AE, GATE, BTech, AMIE के एग्जामिनेशन के लिए कर पाएंगे। इससे पिछली video में साथियों हम जान रहे थे हीट ट्रीटमेंट किस प्रकार से किया जाता है, किस प्रकार से अलग-अलग तरीके से स्टील को अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है, अलग नाम से उसे जाना जाता है, क्योंकि उसके कुछ स्पेसिफिकेशन होते हैं, अलग प्रोसेस होता है उसका, उसे पहचानने के लिए अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो मार्टेनसाइट एक माइक्रोस्ट्रक्चर हमें प्राप्त हुआ था। एक साथ स्टील को हम ठंडा कर देते हैं, हार्डनिंग करते हैं, तो मार्टेनसाइट बीसीटी माइक्रोस्ट्रक्चर होता है। वो भी डिटेल में आगे हम जानेंगे, अभी थोड़ा जान लेते हैं इसके बारे में, आगे भी आपको स्पेशल टॉपिक मिल जाएगा इसका, जो कि सॉफ्ट स्टील होता है, जैसा कि गामा ऑस्टेनाइट है। इसको आप हीट करते हैं, होल्ड करते हैं किसी टेम्परेचर पर, जैसा कि आप कह सकते हैं होल्ड करते हैं तो टेम्परेचर पर होल्डिंग किसी स्पेशल टाइम के लिए, तो एक तरह से कह सकते हैं फेज ट्रांसफॉर्मेशन होता है एक फेज से दूसरे फेज में, जैसे एफसीसी से बीसीसी में, बीसीसी से एफसीसी में माइक्रोस्ट्रक्चर आप चेंज करना चाहते हैं, तो आपने गामा ऑस्टेनाइट को होल्ड कर रखा है और एक साथ उसे ठंडा करते हैं टेम्परेचर पर। आपने पहले तो उसे गर्म किया, मान लीजिए स्टील है, उस लेवल तक पहुँचा दिया आपने, यहाँ पर गामा ऑस्टेनाइट रीजन तक फेज चेंज होता है, बीसीसी से एफसीसी की तरफ आते हैं, फिर उसे ठंडा करते हैं तो वापस क्वेंचिंग करते हैं। एक साथ हम तीव्र ठंडाई करते हैं, एक तरह से कहा जाए किसी चीज़ को ठंडा करते हैं तो क्वेंचिंग कहलाता है। तो क्वेंचिंग करने से हमें मार्टेनसाइट प्राप्त होता है, जो कि बी सी टी माइक्रोस्ट्रक्चर होता है, बॉडी सेंटर टेट्रागोनल। अब यहाँ पर जैसा कोई स्टील बॉडी पार्ट है, इसको आपने पहले गर्म कर दिया किसी स्पेशल टेम्परेचर रेंज पर, आप इसे एक साथ ठंडा करते हैं तो ठंड इसके अंदर तो डायरेक्ट चली नहीं जाएगी, बाहर जो सरफेस एरिया है इसका, बाहर सतह वहाँ पर आउटर रीजन पर एक साथ ठंडक होगी तो मार्टेनसाइट बाहर की तरफ ज़्यादा बनता है। इसके कोर रीजन की तरफ आप जाएंगे तो इतना हार्ड आपको, मार्टेनसाइट एक हार्ड माइक्रोस्ट्रक्चर है, हार्ड अवस्था है, स्टेट है आप कह सकते हैं, तो ये बाहर की तरफ सतह की तरफ कह सकते हैं आपको देखने को मिलेगी, near outer surface area. Hardest microstructure in the family of steels after heat treatment. आपने हीट ट्रीटमेंट कर दिया है तो अब हीट ट्रीटमेंट कैसे किया है, किसी नॉर्मल स्टील को आपने गर्म कर दिया और गामा ऑस्टेनाइट तक आप लेकर चले गए, टेम्परेचर 725-27 डिग्री तक लेकर चले गए, फिर एक साथ आपने ठंडा कर दिया तो आपको जो माइक्रोस्ट्रक्चर एफसीसी बीसीसी के मिलने के बजाय बीसीटी प्राप्त हो गया है, जो कि हार्डेस्ट माइक्रोस्ट्रक्चर है, हार्डेस्ट अवस्था है स्टील की, स्टील फैमिली में आफ्टर हीट ट्रीटमेंट करने के बाद। अब इससे क्या क्या चेंजेस देखने को मिले आपको, ब्रिटलनेस बहुत ज़्यादा प्राप्त हो चुकी है, मशीनेबिलिटी आपकी कम हो गई है, ब्रिटलनेस कठोर चीज़ हो जाती है, उसको कट नहीं कर सकते आप, कटाई छटाई नहीं कर सकते, आउटर सरफेस बहुत ज़्यादा ब्रिटल हार्ड हो गया इसका, तो मशीनेबिलिटी कम हो गई। मशीनेबिलिटी क्या होती है, इसकी बाहर की सतह को आप चिप कर दें, हटा दें, कट कर दें, इसकी मशीनिंग करते हैं तो वो आपका प्रॉपर्टी में लॉस हो गया है।
अब चाहते हैं आप इसमें कुछ जो इसके गुण चले गए हैं, प्रॉपर्टी चली गई, सारी की सारी कंप्लीट ना चली जाए, थोड़ा जितना आप चाहिए एडजस्टमेंट कर कर फिर से पुनः प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं चाहिए, कुछ मशीनेबिलिटी भी चाहिए तो आप टेम्परिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस आता है टेम्परिंग, जो कि सेकेंडरी हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है। सेकेंडरी कैसे है कि डायरेक्ट आप टेम्परिंग नहीं करते हैं, पहले आपने कुछ हीट ट्रीटमेंट कर लिया, उसके बाद आप दूसरा प्रोसेस करते हैं tempering. It always perform after hardening. Hardening करने के बाद एक साथ आपने ठंडा कर दिया, हार्ड ब्रिटल मटेरियल आपने प्राप्त कर लिया है, किसी मटेरियल की अवस्था प्राप्त कर ली है, तो अब उसको आप रिगेन करना चाहते हैं, कुछ कंप्रोमाइज़ करना चाहते हैं, कुछ एडजस्टमेंट उसे देना चाहते हैं, तो उसे आप टेम्परिंग कर कर पुनः प्राप्त कर सकते हैं। ब्रिटलनेस इज रिड्यूस्ड, तो अब आपने क्या कर दिया, जो ब्रिटलनेस बहुत ज़्यादा प्राप्त हुई थी आपने टेम्परिंग कर दी है, फिर से टेम्परेचर अप कर दिया है। जैसे टेम्परी टेम्परिंग तीन प्रकार की होती है, high temperature, medium temperature, low temperature tempering, जो कि प्रोसेस अनीलिंग के बाद की जाती है। वो तीन छोटे छोटे डब्बे बने हुए थे इस प्रकार से, तो यहाँ पर प्रोसेस अनीलिंग थी, उसके नीचे आपको टेम्परिंग, ये तीन high temperature, medium temperature, low temperature tempering देखने को मिल रही थी। वही सेकेंडरी प्रोसेस है, तो ब्रिटलनेस इससे रिड्यूस की जाती है क्योंकि आप फिर से एनर्जी दे रहे हैं मटेरियल को एडजस्टमेंट होने के लिए, एटम्स को टाइम दिया जा रहा है, एनर्जी दी जा रही है, तो धीरे धीरे वो तसल्ली में फुर्सत में आकर थोड़ा सॉफ्ट बनने लगते हैं, तो इससे टफनेस में इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। फिर से एक तरह से कहा जाए टफनेस प्राप्त कर लेता है, डक्टिलिटी भी प्राप्त हो जाती है टेम्परिंग करने से, बहुत ज़्यादा नहीं, जितनी आपकी आवश्यकता होती है। चीज़ें आपने बदल दी हैं, किस प्रोसेस से किस मेथड से बदली हैं, उन चीज़ों को सुधारने के लिए टेम्परिंग आप कर रहे हैं, क्योंकि आपने क्वेंचिंग की है, हार्डनिंग की है अभी अभी। इस प्रकार से टेम्परिंग कर कर आप कुछ चीज़ें फिर से प्राप्त कर सकते हैं। हीट ट्रीटमेंट किस प्रकार से किया जाता है, जैसा आपने पहले भी जान लिया और थोड़ा जान लीजिए। Holding at a particular temperature, कोई बॉडी है या फिर कोई मटेरियल है उसको आप गर्म करते हैं, फिर उसकी कूलिंग करते हैं। अब कूलिंग किस प्रकार से करते हैं, अलग-अलग रास्तों से आना आपको यही है, मंजिल आपकी एक ही है, लेकिन जो रास्ता आप तय करते हैं वो आपकी कहानी बना देता है, तो उसी को उस नाम से जाना जाता है। लास्ट में आपको कूल करके ही आना है, लेकिन यहाँ पर holding at a particular temperature, किसी टेम्परेचर पर आप उसे रोक कर रखते हैं, तो रोक कर रखते हैं रिक्वायर्ड टाइम, जितना टाइम की आवश्यकता होती है, होल्डिंग टाइम उसे आप कह सकते हैं। और वही इंक्यूबेशन पीरियड होता है, जो कि एक तरह से कह सकते हैं फेज ट्रांसफॉर्मेशन करता है, आपकी फेज ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड, या फिर क्रिस्टल स्ट्रक्चर है उसका अरेंजमेंट है, वो क्रिस्टल ट्रांसफॉर्मेशन कर देता है, तो जो ही इंक्यूबेशन पीरियड होता है। ये भी आगे आप जानेंगे जब ट्रिपल टी डायग्राम पढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं विद्वानों video में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथ ही आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।